Hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो video है, इस video में हम बात करेंगे वकील कैसे बने। जी हाँ दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि वकील आप कैसे बन सकते हैं, वकील बनने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए होती है, या वकील बनने के लिए हमको किस सब्जेक्ट से पढ़ाई करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, पूरा डिटेल से इस video में हम चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई video अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए video को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि वकील कैसे बने। तो फ्रेंड्स देखिए, वकील बनने के लिए आप क्लास 12th के बाद भी वकील बन सकते हैं और ग्रेजुएशन करने के बाद भी आप वकील बन सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए, अगर आप क्लास 12th के बाद वकील बनना चाहते हैं तो आपको एक कोर्स करना पड़ेगा जिसका नाम होता है बी ए एल एल बी, जो आपका 5 साल का कोर्स होता है। वहीं पर अगर आप ग्रेजुएशन के बाद जो है कि वकील बनना चाह रहे हैं तब आपको एल एल बी का कोर्स करना होगा जो कि आपका 3 साल का होता है। तो फ्रेंड, दोनों अगर देखा जाए तो लगभग सेम ही होता है, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ग्रेजुएशन के बाद वकील बनते हैं तो वह कुल मिला के आपका 3 साल का ग्रेजुएशन हो जाता है और 3 साल का जो है कि आपका एल एल बी का कोर्स हो जाता है। तो कुल मिला के 6 साल आपके चले जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपको पहले से ही क्लियर हो कि आपको हर हाल में वकील ही बनना है, तब उस सिचुएशन में आप इंटर के बाद भी बी ए एल एल बी कर सकते हैं। उसमें जो है कि 5 साल में आपका ग्रेजुएशन भी हो जाएगा और एल एल बी का कोर्स भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको एल एल बी कोर्स के बारे में अच्छे से जानना है तो उस पर भी हमने एक video बनाया है, डिस्क्रिप्शन में आपको उस video का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर जाकर के वह video देख सकते हैं। उसमें हमने बताया है कि एल एल बी कौन-कौन कर सकता है, एल एल बी करने में फ़ीस कितना लगती है, बी ए एल एल बी करते हैं तो उसमें फ़ीस कितना लगती है, पूरा डिटेल से उस video में जानकारी दी है, तो आप उस video को ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप वकील बनने जाएंगे तो आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए। तो फ्रेंड देखिए, अगर आप वकील बनना चाहते हैं तो जब आप एल एल बी का कोर्स करने जाएंगे तो सबसे पहले आपका क्लास 12th पास होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, क्लास 12th पास होना चाहिए, तभी जो है कि आप बी ए एल एल बी का कोर्स कर सकते हैं। और आपका क्लास 12th में 50% मार्क होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, क्लास 12th में 50% मार्क होना चाहिए, तभी जो है कि आप B A L L B course कर सकते हैं, अन्यथा नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि हमको किस स्ट्रीम से पढ़ाई करनी चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट हमको पढ़ना चाहिए, हमको आर्ट स्ट्रीम से पढ़ाई करनी चाहिए कि साइंस स्ट्रीम से या कि कॉमर्स स्ट्रीम से। तो फ्रेंड देखिए, अगर आप वकील बनना चाह रहे हैं तो आप किसी भी स्ट्रीम से पढ़ाई क्यों हो, चाहे आर्ट स्ट्रीम हो, कॉमर्स स्ट्रीम हो, साइंस स्ट्रीम हो, आप जो है वकील बन सकते हैं।
आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं। कोई भी सब्जेक्ट आप लिए हों, जैसे मान लीजिए कि साइंस स्ट्रीम में दो ग्रुप आपके होते हैं, मैथ ग्रुप या और पीसीबी ग्रुप, तो उसमें कोई भी ग्रुप आपका हो आप जो है वकील बन सकते हैं, इसके फॉर्म को भर सकते हैं और बीए एलएलबी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप ग्रेजुएशन के बाद एलएलबी कर रहे हैं तब भी आपका 50% मार्क होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ग्रेजुएशन के बाद एलएलबी कर रहे हैं तब भी आपका ग्रेजुएशन में 50% मार्क होना चाहिए, तभी जो है कि आपका एलएलबी में एडमिशन होगा, अन्यथा नहीं होगा। और फ्रेंड्स, जैसे ही आपका बीए एलएलबी या एलएलबी कंप्लीट होगा आप वकील बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यह video आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि वकील कैसे बनते हैं, वकील बनने के लिए योग्यता कितनी होनी चाहिए, या बीए एलएलबी कितने साल का होता है, एलएलबी कितने साल का होता है। तो फ्रेंड्स, चलिए इस video को स्टॉप करते हैं, मिलते हैं अगली एक नई video में। अगर यह video आपको पसंद आई हो तो इस video को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं अगले एक नई video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक।